नमस्कार, मेरा नाम रोशनी, मैं आजमगढ़ शहर से हूँ और मैं अपने गाँव में एक पैथोलॉजी चलाती थी। जैसा कि मैं डी एम एल टी पैरामेडिकल की पढ़ाई करी हूँ और मैं पैथोलॉजी चलाती थी और उसके बाद मैं दिल्ली शहर में आई। यहाँ पे आई तो मैं एक जॉब करती थी क्लिनिक पे, जिसका नाम है, सॉरी मैं नाम नहीं बताना चाहूँगी, बस मैं आपको इतना बताना चाहूँगी मैं एक क्लिनिक पे काम करती थी और वहाँ पे मुझे बहुत ही प्रताड़ित किया गया। तो मुझे ये लगा कि मेरे जैसे बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ होंगी जो कि घर से, मैं बता दूँ, मैं घर से कुछ सपने लेके आई थी शहर में और यहाँ पे नौकरी जब मैं कर रही थी तो मुझे यहाँ पे प्रताड़ित किया गया और तो वहाँ पे बहुत ही समझ लीजिए कि मुझे मानसिक प्रताड़ित किया गया। मुझे, मैं वहाँ से बहुत ही हताश और निराश हो चुकी थी। मुझे लगा कि अ, मेरे यहाँ से सपने टूट जाएंगे और मैं ये सोचकर फिर मैं घर जाने का निर्णय ले ली। फिर एक दिन मैं बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई थी। बहुत, मैं यूँ कह लूँ कि मेरे पास कोई और रास्ता ही नहीं था कि मैं यहाँ पे कुछ कर सकूँ, क्योंकि इस कदर मुझे वहाँ पे प्रताड़ित कर चुके थे और मैं घर जाने का फ़ैसला ले ली थी। फिर मैं एक दिन अकेले में बैठ के, वहाँ पे मुझे जाति के नाम पे भी प्रताड़ित किया गया है, मेरे जातवाद को लेकर के, और मुझे पर्सनल भी किया गया कि ये ये कुछ नहीं कर सकती, ऐसे लोग ये करने के लिए होते। मेरे जातिवाद को लेकर काफ़ी उन्होंने गाली गलौज दिया तो और मेरे संस्कार पे भी गई, मेरे माता पिता पे भी, तो वहाँ पे मुझे बहुत बुरा लगा और मैंने लास्टली छोड़ने का, ये शहर ही छोड़ने का मैंने फ़ैसला ले लिया। बट एक दिन मैं मुझे ये लगा कि क्यों ना मैं इसको अच्छा जवाब दे के जाऊँ, कुछ अच्छा कर जाऊँ और इसके लिए मैं पत्रकारिता में आना चाही। क्यों? क्योंकि पत्रकारिता में आने के बाद आ, मैं, मेरे जैसे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, बहुत सारी ऐसी लड़कियां होंगी, महिलाएं होंगी जो कि प्रताड़ित की जा रही होंगी, लेकिन वो अपनी बात को दूसरों तक नहीं रख पाती होंगी। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि ये सारी जो चीज़ें हैं ज़्यादा लोग बताते भी नहीं हैं, दिखाते भी नहीं हैं। और मेरी ये कोशिश है कि मैं उनको एक हौसला मिले, मुझे देख कर के लोग उन्हें एक वो मिले, उम्मीद मिले कि हाँ, जैसे मैं करी हूँ लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा, वो लोग भी अपने सपनों को एक उड़ान दे सकते हैं, कर सकते हैं। और साथ ही साथ सबसे बड़ा जो मेरा मोमेंट है, मिशन है, वो है बहुजन। खासकर ऐसा जो होता है, ज़्यादातर बहुजन हमारे समाज के लोगों को प्रताड़ित किया जाता है, तो उनको भी एक नया मोटिवेशन मिलेगा कि वो लोग आगे बढ़ के कुछ कर सकते हैं, चाहे वो गांव के हों चाहे शहर के हों, बात ये नहीं है। सबसे बड़ा जो मैटर करता है वो यही है कि लोग स्टॉप करिए। और मैं अपने bahujan samaj के लोगों को और महिलाओं को, लड़कियों को जो मेरे जैसे हैं, प्रताड़ित किए जा चुके हैं, उनको, उनकी आवाज़ को मैं उठाने के लिए मैंने भी एक अपना चैनल स्टार्ट किया है, जिसका नाम है सच्ची न्यूज़, गांव से शहर तक। मैं सिर्फ शहर की ही नहीं, मैं गांव के लोगों की परेशानी को भी लाऊंगी सामने और बताऊंगी कैसे क्या है, क्योंकि मेरे जैसे लोग गांव में भी बहुत ऐसे लोग हैं जो कि प्रताड़ित किए जा रहे हैं, लेकिन उनकी आवाज़ कोई नहीं उठा पाता है। तो मैं ये bahujan samaj को आगे ले जाने और मेरे जैसी लड़कियों, महिलाओं को आवाज़ को आगे ले जाने के लिए मैं ये मिशन, बहुजन मिशन को आ, आगे ले जाने का प्रयास कर रही हूँ। और मैं ज़्यादा कुछ नहीं, बस इतना ही बताना चाहूँगी। और मैं SM news का तहे दिल से धन्यवाद, शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, जो कि अपने चैनल के माध्यम से मेरी बातें लोगों तक पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं। फिर से मैं अपने चैनल का नाम बता देना चाहती हूँ, आप लोग एक बार ज़रूर देखिएगा, सच्ची न्यूज़, गांव से शहर तक। धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।